हालो फ्रेंड्स और मैं डूस देंग इस वीडियो में हम लोग बीफाउम फोर्थ एयर एट समिस्टर के स्टूडेंट के सब्जेक्ट फार्मसोटिकल प्रोड़क्ट डिवलपमेंट जिसका की सब्जेक्ट कोड बीपी एट वन्ट्री एटी है उसके एक मौडल कोश्चिन के बारे में बात करेंगे इसको हम लोगों ने फार्मसी काउंसिल आफ इंडिया के लेटेस्ट एक्जामनेशन पैटर्न पर प्रिपेर किया है और इसमें उन कुश्चिन को इंक्लूड किया है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और फार्मसोटिकल प्रोड़क्ट डिवलप में रिपीटेडली पूछे जाते हैं मेरा नाम है डॉक्टर महनताप सेंट चल यह सुरू करते हैं तो अगर हम लोग इस मॉडल कोश्चिन पेपर को देखें तो इसको हम लोगों ने फार्मसी काउंसिल आफ इंडिया के लेटेस्ट एक्जामनेशन पैटर्न पर प्रपेर खेंट प्रफिय हैं तो आइए हर एक सेक्षन से जो इंपोर्टन कोश्चिन से उनको देख लेते हैं तो सबसे पहले हम लोग जो सेक्षन ए कोशैंट है अगर इसको देखें तो जैसा कि आपको प्ताई होगा ime total 15进 होते है कोई भी ओप्ली कोशिन नहीं होता है हर एक कोश ज़े जाव glass container यहाँ पर pharmaceutical industry में glass container के क्या advantage है उसको short में आपको explain करना है तो जो glass containers होते हैं उनमें chemical resistance हमें काफी अच्छा वो देखने को मिलता है उसके साथ साथ में glass container हमारे जो content है उसको बाहरी environment से completely हमें protect भी करते हुए देखने को मिलते हैं साथ साथ में जो glass container है उनका appearance भी हमें काफी अच्छा वो देखने को मिलता है glass container और container से हमें strong भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं और जो glass container है उनके अंदर कितना content हमारा बच्चा हुआ है उसकी क्या condition है वो हमें clearly visible भी होता है तो यह सारे जो advantage है वो आप exam में यहाँ पर लिख सकते हैं उसके बाद में अगर हम लोग जो अगला question है उसको देखें अगला question भी काफी important है name any four packages approved by the FDA as tempered resistance packaging system तो FDA के द्वारा कोई हमारे चार ऐसे packages के नाम आपको वो लिखने है जिसने वो जिनको FDA ने tempered resistance packaging system है उसके रूप में अप्रूफ किया है तो उन लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारे होत किया है जो blister package है उनको FDA ने approve किया है strip जो package है उनको जो हमारा FDA है उसने approve किया है aerosol के हमारे जितने containers होते हैं जो हमारे यहां पे breakable caps वगरा होते हैं इन सब को FDA ने approve कर रखा है तो इनको भी आप यहाँ पे इस तरीके से आप इस question का भी answer कर सकते हैं अगले question पर आते हैं दो phases होती है, एक हमारी aqueous phase होती है और एक oily phase होती है, और aqueous phase और oily phase आपस में हमें missible देखने को प्राप्त नहीं होती है, तो जो हमारे emulsifying agent हैं, ये ऐसे substance होते हैं, जो की aqueous phase और oily phase के बीच की interfacial, जो tension है, उसको reduce कर देते हैं, जिसके कारण की ये दोनों phases हमें properly आपस में अच्छे से mix होती हुए, और एक stable emulsion को form करते हुए, यहाँ पर देखने को मिलता है, तो इस तरीके से आप इस question का भी answer यहाँ पर कर सकते हैं, अगले question पर आते हैं, ये भी काफी important है, polyethylene glycol, तो polyethylene glycol क्या है, इसको properly आपको explain करना है, तो अगर हम लोग polyethylene glycol को देखें, तो ये basically जो हमारे petroleum से हैं, उनी से हमें derive होते हुए, यहाँ पर देखने को मिलता है, अगर इसके हम लोग pharmacological effect के बारे में बात करते हैं, तो इस constipation है, उसका जब हमें management करना होता है, किसी patient के constipation है, तो उस condition में हम लोग polyethylene glycol को यहाँ पर उपयोग करते हैं, pharmaceutical industry में देखें, तो वहाँ पर हम लोग polyethylene glycol, जो lubricant है, उसकी तरह अपने जो preparation है, उसमें हम लोग use कर सकते हैं, और इसको हम लोग binding agent के रूप में भी answer यहाँ पर कर सकते हैं, आईए अगले question पर आते हैं, यह भी हमारा काफी important है, यह है type of problems in optimization, तो optimization की जो process है, उनमें हमें कितने type की problems देखने को मिलती है, उनको आपको sort में यहाँ पर लिखना है, तो अगर हम लोग simply देखें, तो optimization की जो हमारी process है, उसमें हमें दो type की problem simply दे है वो यहाँ पर होती है तो इस तरीके से आप इस question का भी answer यहाँ पर कर सकते हैं अगले question पर आते हैं यह है हमारा यह है mention the element of quality by design तो quality by design जो QBD है उसके जो elements है उनको हमें simply यहाँ पर mention करना है तो इसमें अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका जो पहला हमारा element है जो है target product profile उसके बाद में दूसरा element है हमारा that is called the यह कहलाता है target product quality जो profile है वो यहाँ पर होता है अगला critical quality attribute है उसके बाद में जो critical हमारा material attribute है जो है वो इसका यहाँ पर element होता है process के जो parameters है वो हमारे यहाँ पर quality by design है उसके हमारा जो element है वो होता है साथ साथ में जो design space है वो भी हमारा यहाँ पर quality by design का element यहाँ पर होता है तो इस तरीके से आप इस question का भी answer यहाँ पर कर सकते हैं अगले question पर आते हैं अगला question भी हमारा काफी important है classification of non-ionic surfactant तो जो हमारे non-ionic surfactant होते हैं उनको हमें simply यहाँ पर classify करना है हमारे non-ionic surfactant है इसको हम दो दो टाइप में simply divide करते हैं एक हमारा होता है कहलाता है water insoluble और जो हमारा दूसरा है वो होता है water soluble तो अगर हम जो water insoluble हमारे non-ionic surfactant है उसके example को देखें तो इसमें हमारा जो fatty alcohol है वो आ जाता है उसके साथ साथ में जो fatty acid esters है वो इसके अंतर इसके एक्जामपल है, और अगर हम लोग जो वाटर सॉलबल, हमारे नॉन आयनिक होते हैं, सर्फेक्टेंट उनको देखें, तो उसमें हमारा जो होता है, यहां पे पॉलि आक्सी, एथलीन सॉर्बिटॉल है, वो इसका यहां पे एक्जामपल है, उसके साथ में, जो हमारा है polyoxy, हमारा propylene, esters हैं, वो इसके example है, तो इस तरीके से आप इस question का भी answer कर सकते हैं, अब आइए अगले question को अगर देखें, तो यह है हमारा enteric coating, तो यहाँ पे sort में आपको enteric coating क्या होती है, उसको explain करना है, तो अगर हम दो enteric coating है, उसके बारे में बात करते हैं, तो यह basically एक barrier की के लिए हम लो enteric coating को अपने oral, जो हमारी tablet वगरा है, उसके ऊपर करने का काम करते हैं, तो यह जब हमारे stomach में pH कम होता है, तो उस condition में हमारा जो drug का release है, उसको वहाँ पे रोक के रखता है, और जैसे ही हमारी drug stomach को cross करके small intestine में आती है, और वहाँ पे pH इंक्रीज होता है, वह हमें अपनी drug जो है, वह release होते हुए simply देखने को मिलती है, और यह interic coating है उसी के कारण हमें देखने को मिलता है, तो आप इस तरीके से इस question का भी answer कर सकते हैं, अगले question पे आते हैं, अगला question है हमारा write about the lal test, तो lal test क्या होता है, उसको हमें sort में यहाँ पे explain करना है, तो basically अ हम लोग जिस test को use करते हैं, उसको हम लोग lal test के नाम से simply indicate करते हैं, तो इस तरीके से आप इस question का भी answer यहाँ पे कर सकते हैं, अगले question पे आते हैं define optimization, तो optimization क्या होता है, उसको आपको sort में यहाँ पे define करना है, तो हम simply कह सकते हैं कि जितने भी हमारे available, जो हमारे resources हैं, उनको अगर हम लोग effectively use करते हैं और उसके अनुसार अपनी process को design करते हैं, तो इस process को हम लोग basically optimization के नाम से indicate करते हैं, जितने भी हमारे पास resource available हैं, उनको अगर हम लोग अच्छे से उपयोग करें और एक अच्छी process को, एक अच्छी जो हमारी technique है उसको develop करें, तो उस condition में इस process को ह करते हैं, तो इस तरीके से आप इस question का भी answer कर सकते हैं, अब आइए हम लोग जो दूसरा section है, section B उसमें आ जाते हैं, तो जो section B है, उसमें total 3 question दिये गये होते हैं, कोई भी 2 आपको attempt करना होता है, और हर एक question का जो सही answer है, आप अच्छे से अगर उसको लिखते हैं, तो 10 number आपको यहाँ पे दिया जाता है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे जो भी question पूछा जा रहा है, उसको proper अच्छे से detail में आपको explain करना है, तो आईए, अगर इसके question को देखें, तो इसका जो सबसे पहला question है हमारा, that is the discuss the optimization parameters and different optimization techniques in formulation development, तो जो हमारे अलग-अलग optimization parameters हैं, उनक आपको यहाँ पे करना है, discuss साथ-साथ में, यहाँ पे जो हमारा formulation का development है, उसमें जो अलग-अलग optimization techniques है, उनको आपको यहाँ पे explain करना है, तो यह भी question काफी important है, काफी बार exam में पूछा जाता है, उसके बाद में अगले question पे आते हैं, अगला question है हमारा, what is the significance of quality by design in the new product to development and discuss any one technique in detail, तो हमारी वो कौन-कौन सी यहाँ पे वो technique है, जिनको हम लोग अपने product का जब development करते हैं, तो उसको यहाँ पे use करते हैं, उन में से किसी एक technique को आपको properly detail में यहाँ पे explain करना है, यह भी question काफी important है, इसको भी exam में जाने से पहले अच्छे से तयार कर लीजेगा, अ of the packaging material used in pharmaceutical preparation, तो हम जो हमारा pharmaceutical preparation है, उसके लिए जो packaging material है, उनको जब select करते हैं, तो हम लोग क्या-क्या चीजे ध्यान में रखते हैं, उसका जो quality control है, वो किस तरीके से करते हैं, और उसके क्या हमारे regulatory consideration है, उन सब के बारे में आपको properly यहाँ पे explain करना है, तो यह भी question काफी important ह एक्जाम में जाने से पहले इसको भी अच्छे से तयार कर लीजेगा, अगले question पर आते हैं, जो हमारा अगला section है, section C, अगर इसको देखे हैं, तो इसमें total 7 question दिये गये होते हैं, आपको इन में से कोई भी 5 attempt करना होता है, हर एक question को आप अगर अच्छे से लिखते हैं, तो 7 number आपको दिया जाता है, इसका मतलब आपको जो भी exam question में पूछा जा रहा है, उसको थोड़ा सा detail में ही आपको explain करना है, तो इसमें जो आज का हमारा सबसे पहला question है, वो है objectives of pharmaceutical product development, जो हमारा subject है, pharmaceutical product development, इसके क्या-क्या objectives होते हैं, उसको आपको properly यहाँ पे अच्छे से explain कर आते हैं, तो यह वाला जो हमारा first question है, यह काफी important है, यह exam में हमें अकसर यह question देखने को मिलता है, अगले question पर आते हैं, यह हमारा discuss in detail the directly compressible vehicles used for production of tablets, तो वो हमारे कौन-कौन से इतरसे जो वहकिल हैं, जिनको हम लोग directly यहाँ पे जो tablet है उसके form में compress कर सकते हैं, उनके बारे आपको यहाँ पर properly अच्छे से explain करना है, तो यह भी question काफी important है, काफी बार exam में पूछा जा चुका है, अगला question भी हमारा काफी important है, यह है discuss quality control test of parentals, तो जो हमारे parental population होते हैं, उनके कौन-कौन से हमारे quality control test है, उनको आपको properly अच्छे से explain करना है, उसके बाद में, अगला question है हमारा यह है discuss in brief the ICH stability, वो testing requirement for new drug dosage form, तो अगर कोई new drug हमारी dosage form है, तो उसके लिए जो हमारी stability, जो हमारी testing होती है, उसके लिए क्या-क्या requirement है, ICH के अमसार उसको आपको यहाँ पर properly explain करना है, तो यह भी question काफी important है, अगले question पर आते हैं, अगला question है हमारा, यह है classify the emulsifying agent and discuss any one class in detail, तो जो emulsifying जो agent है, वो क्या होते हैं, उनको हम लोग किस तरीके से classify करते हैं, और उन में से किसी एक class को आपको properly अच्छे से detail में explain करना है, तो यह भी question काफी important है, अगला question अगर देखें तो यह क्या है, what are the suspending agent and write their ideal property and application, तो जो हमारे suspending agent है, वो क्या होते हैं, और उनकी क्या ideal properties होनी चाहिए, और इसको हम लोग क्यों use करते हैं, इसके क्या applications है, इनको आपको properly अच्छे से explain करना है, और अंतिम question को अगर देखें, तो यह हमारा give the importance of the pre-formulation study, तो जो हमारा pre-formulation study है, उसके क्या-क्या importance होते हैं, उसको आपको यहाँ पे explain करना है, तो इस तर सबके answer अच्छे से आप लोग prepare कर लीजेगा, तो एक्जाम के लिए आप लोग को best of लगए, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो इस वीडियो को like करें, अपने दोस्तों के साथ share करें, और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए, हमारे चैनल को subscribe करना बिलकुल भी Thank you.